सो साल तक भी आपको घुटने बदलवाने नहीं पड़ेंगे अगर आप यह पांस टिप्स अपना लेंगे तो यह आपका घुटना यह ऊपर की हड़ी यह नीचे की हड़ी यह आपका डिस्क जो घुटनों के बीश में होती है इसमें ग्रीस भरा होता है यह आपका कुरूसि डिस्टा कैसे करनी है जिससे की नी रिप्लेश मेंट की नोबत नाई मोटापा सबसे बड़ा दुश्में आपके घुटने का मोटापा को हम कम करना है लोग कहते हैं उसको दोट सा मोटापा भी नी था फिर उसके खराब हो गए तो उसके लिए उनका खानपान जिम्यदार फिर घुटने के लिए क्या एक्सिसाइज करनी है आपको एक्सिसाइज भी बताऊंगा जिसे कि आपको घुटने 100 पियर सब्सक्राइब रहे वो चार इंपोर्टन इस्पेशल अश्चाइब रहे पहले आपको बताता हूं पहला पॉइंट कि घुटनों की शुरुच्छा के इसे बदलें में सिंधा नमक जो ब्राउन साल्ट है ये रॉक साल्ट है क्यातूट फिर मैदा मैदा ना ले ट्रांस्वेत ना ले और फिर ज़ादा वाईू वर्दख चीए ना ले क्या खाएं ऐसा क्या खाएं जिससे कि हमारे घुटने हेल्दी रहें एक तो सिंपल खाना खाएं हरी सब्जी दाल रोटी खित्की दल्या खाएं इंटर्मिटेंट फास्टिंग को फॉलो करें जिससे आपका मुटापा दूर है मुटापश से बचने आप हमेशा फिर क्या खाएं जिससे ही घुटने हमारे हंडेड यस तक हैल्दी ने एक तो तीन चीए घर में लाके रख लें सो ग्राम मेथी पचास ग्राम काला जीरा बीस ग्राम अज्वाइन इनको थोड़ा सा भून के जिससे कि उनकी माश्चर के थोड़ी हल्दी लेनी है अदर्वाइज आपको दूदही ज्यादा नहीं लेना दही तो लबख नाहीं ले आपके दूशरी को चिकन हट मिलनी चाहिए वह चिकन हट मालीश से मिलनी चाहिए आप एगर वालत न से तेल क्रेंगे पूरी जो चखनाट मिलगी डिस्क आपधी को ही दिक्कत नहीं आईगी अदर्वाइवस आप खाने में ज्यादाग ज्भाइव के चमी लेने बाकि वंश लोचन बड़ाई अच्छा रहता है यह कैल्शियम का बहुत बड़ा सोर्स है कैल्शियम फॉस्वर्स मेगनीशियम सिलीनियम जो बड़े सारे मिंडर्स होते हैं इसके अंदर तो यह के चमा शुप शुप शाम ऐसे खा सकते हैं चमागी खालें बड़ा पानी पीते हैं तो से साथ में अलीवर्ण जूष लेने अब आपको बताता हूं मैंने बताए क्या ना खाएं फिर मैंने में बताए क्या खाएं हेल्दी खाना खाएं नमबर तीन है जब डॉक्टर हो जज हो इंजिनियर हो एडवकेट हो आई टी परसनेल हो कोई भी हो जि पीचे लटे जाएंगे तो तब ही आप घुटने धीले पड़ जाएंगे और वो समय से पहले बुड़े हो जाएंगे तो पैरों को लटका कर ना बैठेगे पैरों को सपोर्ट दे के बैठेंगे आपके खुटने जूते चपन नहीं पैने जो उची उची यदि के जूते आपको बताता हूं कि ऐसी कौन सी चार एक्सेसाइज हैं जो चार एक्सेसाइज आपके घुतनों की रक्षा करेगी और कभी भी उनको समय से पहले बुड़ा नहीं होने देगी कभी नी रिप्लेश्मेंट की जूदने पड़ेगी एक तो पैर सीधा करके और दस अकांटिंग करनी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ऐसे दिन में तीन बार करनी है आपको इससे साइज, इससे रहे सेक्सेस करें, दोनों हुटनों को थोड़ा उंचा पैर करके करें, यह तो आप ओफिस में भी कर सकते हैं, सुबह, दोपैर, शाम दिन में ती को इजी बरायती है, अब मैं करता हूँ कि हमारी जो पीछे की जो मसले से और पीछे के लिगमेंट्स हैं, इनको हम कैसे हेल्दी रखें, कुरूसिफ फोम लिगमेंट्स और पीछे की मास पीशिया, इनके लिए ऐसे करके पैर को, फिर दस बार हमें पैर चलाना है, ऐसे एक करें, ऐसे कसके दबाएं, फिर कांटिंग करें, एक, दो, तीन, चार, ऐसे दस तक कांटिंग करेंगे, इससे आपके लेटर लिगमेट्स हेल्दी रहते हैं, और वो थेंक्यू बोलते हैं, फिर मीडियल लिगमेट्स जो होते हैं, इनकी शुरक्षा कैसे हैं, इसके लिए स साइडों पर से दबाएं करसके, और घुटनों को बहार की तब धके लें, और फिर इसके बाद ऐसे करेंगे, कि एक, दो, तीन, दस तक की कांटिंग करेंगे, इससे आपके घुटने बड़े हेल्दी रहेंगे, ऐसे ऐसे एकसे आपको दिन में तीन बार कम से कम करनी हैं, और आप सो और से खेल्दी रहेंगे, मेरे पापा, मेरे पापा 90 वर्ष के हैं, वो पूरी तरह से हेल्दी है, चार किलमेट की सुबह वाक करते हैं, चार किलमेट की शाम को, धाई घंटे सुबह योग करते हैं, इसके लाबा, पांचमी और लास चीज में पता रहा हूँ, आपको सुबह साड़े-चार में उठके, दो घंटे योग करना है, दो घंटे योग करेंगे, तो घंटनों के बीच में, जो क्रिस्टल सिमा हो जाते हैं, वो क्रिस्टल वाश आउट हो जाएंगे, जो आपके चलने-फिरने में करकर की यवाज आती है, जो दिक्कत हो जो ग्रीस कम रहता है, ग्रीस बनने लग जाए, और जो फ्री रैडिकल से वाश आउट हो जाए, उसके लिए तो एक घंटा कपाल भाती पनाना हम करना है, मैं एक डॉक्टर हूँ, मैं एक योगी भी हूँ, मेरी बड़ी सारी वीडियो है, इस पर जगदंबा वीडिकर इसे लंबी-लंबी सांच देंगे, तो उसे एनबोलिक रिक्शन होती है, जो हमारे घुट्टों की शुरच्छा करते हैं, अगर ये पांच काम अपना लेंगे, तो जीवन भर कभी आपको नीर रिप्लेस्मेंट की नोबत नहीं आएगी, बस ये काम जितना जल्दी आप श जाएगी जिसको लाखोन लोग देखते हैं, यूटूब ने तो मुझे सिलोर बटन भी दिया है, जब मैं लाइव होता हैं, यूटूब पे, हर संडे को मैं शाम को 4-5 लाइव होता हूं, जो भी आपके फैमिली के हैल्द इसूज हैं, आपके हैल्द इसूज हैं, वो सारे मेरे सामने रखें, मैं उनका जबाब दूगा, हर संडे को साम को 4-5 और हर संडे को साम को 2-3 मैं फेस्बुक का पेज, हैल्द नॉलिज इंडिया पे लाइव होता हूं, हैल्द नॉलिज इंडिया जिस पर आप इस प्रोगाम देख रहे हैं, उसको भी सब फॉलो करें, और